गाईश आजगा वीडियो आउजज़ा का जितना भी Amlify है सभी का प्राज बतने वाला हूँ वह है डोयोग को बनाया हो और इसमे आपको टोटल 22 Amlify की प्राज आपको देखनों मिलेगा जो की दोजद तेस का रहने वला है मैं आप से यह को एक चीज बतना चाहूंगा देखे प्राज ओपिसली मतलब जो आउज़ा के तरफ से कोई भी मतलब जानकारी नहीं दिया है मैं आप से विडियो को शुरू करते हैं और अभी तक आप लोग चैनल को सस्काब नहीं कि तो चैनल क इस बुड़ोतन शुरू करते हैं तो चले सबसे बात करेंगा देखे अहुजा का बहुत सरा अमिलिफार आता है और सभी अमिलिफार की प्राज लिस्ट एक वीडियो में संभब नहीं है इसलिए में इसका सेकंड पार्ट लेकर जुरूर आऊंगा जितना भी बचा कोछ अमि हुजा की तरफ से SSB 45 EM तो इस अमिलिफार को आप लोग जानते होंगे सबसे छोटा अमिलिफार मान सकते हैं इसका प्राज की बात करूंगा अभी के प्राज 5,000 से लेकर 22 रूपया में असानी से मिल जागा आपके रिया में और इसमें आपका एक से डेड़ा जारी जाद आपको दिनों मिलेगा और अगला मिलिफार की बात करूंगों तो अगला मिलिफार DPA 570 M को जानते होंगे यह आपका आर्मेस पर पचास ओटेज और मेक्सम पर आपका 75 रूटेज यह प्रवाट करता है और इसका प्राज की बात करूंगों दो जा तेज का 5,900 लेका 6300 के बीच में मिल जागा इसमें भी आप लोग मान सकते हैं मताई एक सडेडा जारी इनकलूट किया है मताई अपको मिल जागा और आप लोग अभी टाइम में इतनी प्राज में आपको लगबग मिल जाएगा और अगला मिलिफार की बात करूंगों अहुजा का SSB 60 E-N बीचम क के बीच में आपको मिल जागा और अगला मुडल की बात करूँ तो अउजा का यह मोडल DPA 770M जो की बहुत ही अच्छा मिली फार है और इसका वड़ेज की बात करूँ यह इनिफार आपका 75 अगला मुडल की बात करूँ अउजा का SSB-80M और इनिफार आपका 80 वड़ेज का होता है और मैसिम्पार आपका 110 वड़ेज दिखनों मिल जागा और इसका प्राज की बात करूँ जो की अभी की टाइम में 7500 वड़ेज दिखनों मिल जागा और चले अगला मुडल की बात करूँ अउजा का SSB-80Fx और इनिफार आपका 85 वड़ेज का होता है और मैसिम्पार आपका 110 वड़ेज का होता है इसका प्राज की बात करूँ यह आपका 97,000-10,000 के बीच में आपको मिल जागा चले अगला अगला मुडल की बात करूँ अउजा का SSB-80DF-M तो इस अगला मुडल की बात करूँ आपका 80 वड़ेज का होता है और मैसिम्पार आपका 110 वड़ेज का होता है प्राज की बात करूँ यह आपका 9-10,000 के अंदर यह आपको मिल जागा लगबग इनी किरिभी में आपको मि मिलना है और इस अंदर मिल जागा अगला मुडल की बात करूँ आउजा का SSA-100M इस अंदर को बाकी में आप लोग जानते होंगे यह आपका SSB-120DP इस अंदर को भी आप लोग जानते होंगे यह आपका आर्मेस पार 120 वरेज करता है और मैक्सम पार आपका 160 वर्ट यह परवाइट करता है इसका प्राज की बात करूँ यह आपका लगबग 10 लेकर 11 जर की बीच में आपको मिल जागा जो कि यह आपका आर्मेस पार 120 वरेज करता है और मैक्सम पार आपका 160 वर्ट का होता है इसका प्राज आपका 9300 लेकर आपका 9700 पी 9800 के बीच में आपको मिल जागा और अगला मुडल की बात करूँगा आउजा का आपका एकसो साट डिपी और उससे थोड़ा सबको ज्यादा प्राज दिनों मिलेगा तो यह आपका आर्मेस पार 170 वर्ट और मैक्सम पार आपका 120 वरेज दिखनों मिल जागा प्राज की बात करूँगा आपका 13 से लेकर 13 जर के बीच में आपको मिल जागा चले अगला आपको मिलना है लगवा आपको मिले जाएगा अगला मोडल की बात करूँगा अहुजा का SSA 250 FX जो की FX बला मोडल है जो कि आप लोग जानतोंगे यह इन पर आपका 250 सोड़ेज आर्मेस पार और मैक्सम पर आपका 300 होता है और इसका प्राज की बात करूँगा इसमें आपक का SSA 250 DP जो की उसी मोडल का DP बला मोडल है और इसमें आपको सब कुछ लगा सकते है और आखिर बात करेंगे जो कि इसका लास्ट बला मोडल जो की आउजा का SSA 250 M जो की सबसे प्राज की बात करूँगा अगला मोडल की बात करूँगा अउजा का SSA 350 इसमें पार को भी आप लोग जानते होंगे यह पर आपका आर्मेस पास 3700 इसका होता है और मेक्समें पर आपका 4700 इसका प्राज की बात करूँगा यह आपका 19 से लेकर 20,000 के बीच में आपको मिल जागा लगवग इनी करेंज में आपको मिलना है और मिली जाएगा और अगला मोडल की बात करूँगा अउजा का SSA 5000 EM तो इस अनिफार को भी आप लोग जानते होंगे यह पर आपका 500 इसका होता है और मेक्समें पर आपका 750 इसका होता है प्राज की बात करूँगा यह आपका 25 लेकर 26,000 किसी इरिया में लगवग सताइस तो आपको मिल जागा लगवग इन ही करें में आपको मिलना एल लगवग मिली जाएगा और अगला मोडल की बात करूँगा अउजा का उसका डीपी वख़ा मोडल SSA 5000 Dp और इसमें आपको डीपी कफलम आपको पता हो लगवग यह इनिफार आपका 500 इज और मेक्सम पर आपका 750 उड़ेग प्रा अगला मुडल की बात करूँगा अउजा का SSA 7000 और इस अनिपार को भी आप लोग जानते होंगे यह इनिपार आपका 700 अर्मेस पार के साथ आता है और मैक्सम पर आपका 900 अउड़ेच होता है प्राज की बात करूँग यह लगवा आपका 32-33,000 के बीच में आपको मिल जाग अगला मुडल की बात करूँग अउजा का SSA 10,000 और इस अनिपार को भी बाकी में आप लोग जानते होंगे यह इनिपार आपका 1000 अर्मेस पार के साथ आता है और मैक्सम पर 300-500 अउड़ेच होता है और इसका प्राज की बात करूँग 42-43,000 के बीच में आपको मिल जागा ह TZA 1200 इस अनिपार को भी आप लोग थोड़ा हो जानते होंगे यह इनिपार आपका 60 वट का होता है और मैक्सम पर आपका 120 वट का होता है प्राज की बात करूँग आपका 10 लेकर 17,000 के बीच में आपको मिल जागा अगला मुडल की बात करूँगा इसी का जो कि TZA 1500 डीपी औ इसका मोडल नंबर से वटेज बहुती चेंज दिखनों मिलेगा आप सभी को जो कि इसका आर्मेस पर अस्यू डेज और इसका मैक्सम पर आपका 100 वटेज दिखनों मिल जागा और प्राज की बात करूँग आपका 13500 के बीच में आपको मिल जागा लगबग इनी के रेंज म दिखनों मिलेगा पिछले बाला मोडल से साड़ा बारा से लेगा 13000 के बीच में आपको मिल जागा और अगला मोडल की बात करूँग आउजा का टी जड़ेड डीपी और डीपी आप लोग जानते हों के साहथ लगब आपको पता होगा और यहां पर आपका टू जोन बाला कि बात करूँगा अउजा का टी जड़ेड डोजार और इसमें भी आपका टू जानल फार होता है हलाक वह अपका डीपी वाला था और यह आपका सिंपल बाला है तो यह आपका एक सो आर्मेश पार पर जोन और मैक्सम पर आपका से मोगा जोकी 130 प्रास 130 मैक्सम पर public जातर कमेंड करते की प्राज लिस्ट गलत है तो जंगे चाकि तरफ से को भी प्राज लिस्ट नहीं बताया ना बल्की जाली किया यह जो की जो आप सभी के अर्या की प्राज चल जगा तो चले ने तक और में हे सकश कर रिख मिरने बैद तो बस ब्ढ़ों यह तक